श्री गणेशाय नमः, श्री गुरुभ्यो नमः। पार्वती जी एक बार शंकर भगवान से एक सवाल की। मनुष्य अच्छा और बुरा कर्म दोनों करता है, दोनों का फल भी भुगतना पड़ता है, लेकिन पहले किसका फल भुगतना है, अच्छे कर्म का या कुकर्म का? अगले जन्म में। बहुत ही अहम सवाल है ये। ऐसा नहीं है कि माता को ये बात पता नहीं है, ये सब हमारे लिए है। ऐसे आपको बहुत सवाल जवाब मिलेंगे ग्रंथों में। इन सवाल जवाबों द्वारा हमें सिखाने। कोई कहता है कि पहले शुभ कर्म का फल मिलेगा, बाद में अशुभ का। कोई कहता है पहले अशुभ का मिलेगा, बाद में शुभ का। भगवान उत्तर देते हैं, भुंजानाश्चापि दृश्यन्ते क्रमशो भुवि मानवाः ऋद्धिं हानिं सुखं दुःखं तत् सर्वमभयं भयम्। दुःखान्यनुभवन्त्याढ्या दरिद्राश्च सुखानि च यौगपद्याद्धिभुञ्जाना दृश्यन्ते लोकसाक्षिकम्। मनुष्य के विषय में यही देखने को मिलता है कि वृद्धि और हानि दोनों ही एक के बाद एक होती ही रहती है। सुख के बाद दुख, फिर उसके बाद सुख, फिर दुख। आदमी कभी शूर और निर्भय दिखाई देता है तो वही आदमी फिर कभी डरा हुआ दिखाई देगा। अमीर भी कभी दुख को अनुभव करता है तो गरीब की जिंदगी में भी ऐसा नहीं है कि कभी भी कोई सुख नहीं है। तो ऐसा कोई नियम नहीं है कि पहले सुख बाद में दुख या पहले दुख बाद में सुख। ये दोनों एक के बाद एक आते ही रहते हैं जिंदगी में, हर एक के लिए। तो ऐसा नहीं है कि पहले शुभ कर्म का फल का अनुभव होगा या अशुभ कर्म का, दोनों अनुभव एक ही साथ होते रहते हैं। ये भूलों की बात है। लेकिन जो स्वर्ग लोक जाते हैं उनको वहां रहने तक सुख का ही अनुभव है, और जो नरक जाते हैं उनको वहां हमेशा ही दुख और यातनाएं हैं। उसमें भी एक नियम है, जिसने ज्यादा शुभ कर्म किया हो वो पहले स्वर्ग जाकर उसके बाद नरक जाता है, और जिसने ज्यादा कुकर्म किया वो पहले नरक जाकर बाद में स्वर्ग जाता है। तत्रापि सुमहत् भुक्त्वा पूर्वम अल्पम पुनः शुभे। अपने कर्मों का फल अवश्य ही भुगतना पड़ेगा। ये सोच जिंदगी के हर कदम में, हर काम करते वक्त दिमाग में रहना चाहिए। और ये सब अपने आप ही अनुभव करना पड़ेगा, कोई साथ नहीं देगा, कोई दूसरा इन्हें बांटकर एक हिस्सा नहीं लेगा अपने ऊपर। हरि ओम।
यज्ञो हि श्रेष्ठतमम् कर्म।